हेलो खमा गनीसा, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो हुकुम आज हम लोग आए हैं सभी लोग घूमने kaylana झील और jodhpur के Sidhnath मंदिर में। तो अभी हम जहाँ जा रहे हैं वो सामने दिख रही है वो kaylana झील है। यहाँ पर जो ये दीदी दिख रहे हैं वो ना कुछ ज़्यादा ही आगे जा जा के फ़ोटो शूट कर रहे थे, सेल्फीज वगैरह ले रहे थे।
ला दे इधर चलते हैं।
और जो ये छोटा भाई साथ में आया था उनके तो आगे जाके फ़ोटो ले रहे थे।
कुंजन रुक जाना।
तो यहाँ पे जो भी वो बोट वाले भैया थे उन्होंने ना सबको रोक दिया, हटा दिया यहाँ से, क्योंकि यहाँ एक दो दिन पहले ही दो जुड़वा भाई डूब के मरे थे।
लो मैं बनाऊँ
तो इस वजह से है ना ये झील बहुत गहरी है, तो इस वजह से यहाँ पे आगे तक जाके है ना फ़ोटो शूट नहीं करने देते किसी को।
ओ ध्यान रखजो नहीं
हम लोग जाने वाले थे, मतलब मैं तो pani से वैसे ही मेरे को डर लगता है, पर वो भाई साहब और हमारे बैठ के pani में मज़े ले रहे थे, तो वहाँ से सबको हटा दिया, पीछे चलो यहाँ पे खतरा है।
खाटो ध्यान रखजो। उम्र तो घनी है हमारे से पहले सुन लियो।
तो इस वजह से यहाँ पे फ़ोटोशूट ज़्यादा अलाउ नहीं है। यहाँ kaylana में जिप लाइन की सुविधा भी मिल जाती है। अगर आप लोग आके जिप लाइन भी इंजॉय करना चाहते हैं पहाड़ों से तो वो भी आप कर सकते हैं। बारिश के मौसम में बहुत अच्छी जगह है ये kaylana झील को, मतलब घूमने के लिए jodhpur में ऐसी बहुत सारी जगह है, अच्छी अच्छी जगह। और ये जो इसमें मतलब यहाँ पर जब भी बारिश होती है और बादल का ऐसा मौसम हो जाता है बारिश का, तो है ना ज़्यादातर लोग यहाँ पर ही आउटिंग के लिए आते हैं। और और jodhpur में आने के बाद अगर आप बोटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे झील में बोटिंग भी अलाउ है। तो दोनों तरह की शिप आपको मिल जाती है, फास्ट बोट और नॉर्मल।
अच्छा मैं बता।
तो आप है ना यहाँ पे बोटिंग भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे भाई साहब एक पत्थर पे बैठ के pani में ऐसे अटकेलियाँ कर रहे थे, तो हम लोग है ना इनके मज़े ले रहे थे, क्योंकि वो भैया पहले ही बोल के गए थे कि ना कल ही किसी की डेथ हुई थी यहाँ पे। तो हम लोग अपने भाई भाई साहब को छेड़ रहे हैं और उनको बोल रहे हैं कि ना अगर आप गिर गए तो कल स्टेटस लगाएंगे और गाना गाएंगे, कहाँ चले गए आप। सब लोग फिर यही करेंगे, क्योंकि आजकल यही सब लोग करते हैं। किसी की भी डेथ होती है स्टेटस सॉन्ग जोड़ जोड़ के आजकल व्हाट्सअप इंस्टा कहीं पर भी नहीं छोड़ते।
हमारे मारवाड़ में थोड़े गर्मियों के दिनों में पानी की कुछ ज़्यादा ही कमी रहती है, तो इस वजह से यहाँ की जो सरकार है, Rajasthan सरकार ने चंबल नहर परियोजना से यहाँ पे पानी kaylana में ऐसे लेके आए हैं। तो ये चौबीसों घंटे इस तरीके से यहाँ से मतलब नहर में से पानी आता रहता है और यहीं से पानी के पूरी सिटी के अंदर सप्लाई होती है। सो हुकुम, अब सब हम लोग जा रहे हैं Sidhnath मंदिर। ये थोड़ा kaylana के साइड में एक रास्ता जाता है, तीन चार किलोमीटर चलने के बाद रास्ते पर तीन चार किलोमीटर अगर आप बाइक से या गाड़ी से जाते हैं तो तीन चार किलोमीटर आपको चलना पड़ता है। फिर ये एक पहाड़ी के ऊपर नेपाली बाबा की यहाँ पे समाधि स्थल बना हुआ है और उनका ये तपोभूमि ऐसा माना जाता है। यहाँ पे वो मतलब तपस्या करते थे, फिर इनकी यहीं पे इनकी समाधि बनी हुई। तो सिटी के बाहर की तरफ ये थोड़ा मंदिर सिटी के बाहर की तरफ आता है। यहाँ पे शांति इलाका एकदम से। इस जगह को Sidhnath मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, Sidhnath टेम मंदिर के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे शंभुनाथ जी की भी बहुत अच्छा मंदिर बना हुआ है। तो यहाँ पे महाशिवरात्रि के दिनों में भी है ना बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है और है ना shankar भगवान के जो भी भक्त होते हैं वो यहाँ पे ज़रूर आते हैं।
<laughs> हाँ, भयंकर हालत खराब। पीछे इतना रोड,
सिद्धिनाथ हम्म
पीछे शेर बैठो देखो अपने पीछे।
अच्छा
यहाँ पर मंदिर में जाने के लिए चढ़ाई बहुत चढ़नी पड़ती है, हालत ख़राब हो जाती है चलते चलते। सीढ़ियाँ भी आती है, रास्ता भी आता है, ऐसे करते करते तो भयंकर पैर दर्द करने लग जाते हैं। तो पहाड़ों के ऊपर ये मंदिर बना हुआ है। इस मंदिर में मतलब आ, shankar भगवान का मंदिर मिल जाएगा आपको, और ये हनुमान जी का मंदिर, छोटे छोटे मंदिर और भी बने हुए हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे महाशिवरात्रि पर और जो भी ये हरियाली अमावस्या और आती है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। हम भी शिवरात्रि और पे है ना यहीं पे shankar भगवान के जल वगैरह चढ़ाने के लिए सिटी में यहीं पे आते हैं। इस तरफ जहाँ पे हम लोग नीचे की तरफ देखने जा रहे हैं वहाँ पे ये लोग दिखा रहे थे कि इधर है ना गुफा बनी हुई है, पहाड़ों के अंदर एक गुफा बनी हुई है जहाँ पे भी लोग जाते हैं। अभी हमारे को लेट हो रहा था, शाम हो गई थी, वापस घर भी जाना था क्योंकि अंधेरा होने वाला था, तो इस वजह से हम लोग ज़्यादा नीचे की तरफ गए नहीं, यहीं से देख के आ गए। यहाँ पे मैं भी आगे जाके देखती हूँ किस तरफ से रास्ता जा रहा है गुफा में जाने के लिए। तो इस तरीके से ये देखने के लिए बच्चे और कह रहे थे कि मम्मा कहाँ पे गुफा है, कहाँ पे गुफा है, तो इस वजह से थोड़ा आगे जाके मैं भी ढूंढ रही हूँ, गुफा मिली नहीं मेरे को जल्दी से, कहाँ पे लिखा हुआ है, पत्थरों पे ढूंढना पड़ा। तो इस तरीके से ये जो देखिए सीढ़ी, ये नीचे की तरफ जो सीढ़ियाँ जा रही है वो सामने की तरफ वो रास्ता दिख रहा है, उस तरफ ये गुफा ऐसा कुछ नाम लिखा हुआ है, मतलब ऐसे एरो का निशान बनाया हुआ है, इस तरफ ये गुफा बनी हुई है।
हाँ वो लिखोड़ो, वो लिखोड़ो देखो ये पत्थर पे।
तो यहाँ से देख के हम लोग वापस अब मुड़ जाएंगे।
यह गुफा है ना।
और वो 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 तो उधर
हाँ हाँ हाँ
वो गरम घाट की ट्रेन निकलती है। चलो अम्मा नीचे। हाँ चलते हैं ना।
मंदिर
यहाँ से निकलने के बाद जो ऊपर की तरफ वो मंदिर का जो दिख रहा है थंब बना हुआ है, वहाँ पे अभी तक हमें वहाँ पे चढ़ाई चढ़नी है। तो अभी हम लोग सब लोग जा रहे हैं, बच्चे और मजाक कर रहे हैं कि जहाँ पे भी जिनको भी ना वेट लॉस करना है वो रोज़ यहाँ पे आ जाए करो, अच्छे अच्छे पतले हो जाते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से मजाक करते हुए बच्चों के साथ खेलते हुए कूदते हुए हम लोग जा रहे हैं मंदिर में, ऊपर चढ़ाई चढ़ रहे हैं, मंदिर में जा रहे हैं, क्योंकि शाम का भी टाइम हो गया है और धीरे सूर्यास्त भी हो चुका है यहाँ पे। मतलब नॉर्मल थोड़ा सा बचा होगा सूर्यास्त होने में, थोड़ा टाइम बचा होगा, पर हम लोग जल्दी जल्दी जा रहे हैं और darshan करके आएंगे।
पूरो गट्टो लाणो छे।
अब हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं ये सीढ़ियाँ, इतना इतनी देर तक तो ये रास्ता चल रहा था, अब ये सीढ़ियाँ चढ़नी है, कम से कम सौ डेढ़ सौ के लगभग ये सीढ़ियाँ होगी।
हम्म मां ने क्या करे देखो सीढ़ियां टाइप की बनी
तो यहाँ से सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद भी ऊपर और रास्ता बना हुआ है, वहाँ पे भी चल के जाना होता है।
आगे
इतनी सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद यहाँ से अगर पीछे की तरफ घूम के देखते तो पूरी सिटी दूर दूर तक नज़र आती है फैली हुई, और पूरा इलाका इतना एकदम से मन को शांत करता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे एक गौशाला भी बनी हुई है जहाँ पे बहुत सारी गायों को रख के गायों की भी सेवा की जाती है।
गौशाला एकदम की तो लगे।
यहाँ से पूरी चढ़ाई ऊपर चढ़ने के बाद अब हम लोग ये जो मेन पहाड़ है उसके ऊपर आ गए। तो यहाँ पे बहुत सारे बंदर भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे पहाड़ी पहाड़ी इलाका आ जाता है तो यहाँ पे बंदर भी बहुत सारे होते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से ये बंदर भी देखे इस तरीके से अटकेलियाँ कर रहे हैं, खेल रहे हैं, मज़े ले रहे हैं मौसम का, क्योंकि मौसम भी बहुत सारा अच्छा सा सुहावना मौसम हो रहा है, बारिश का टाइम चल रहा है। तो तो चलिए अब आगे चलते हैं। यहाँ पर Sidhnath मंदिर में ये नेपाली बाबा की जो ये समाधि स्थल बना हुआ है, वहाँ पे मोजे और जूते और ये बेल्ट यहीं पे बाहर की तरफ खोल के अंदर की तरफ जाना होता है।
यहाँ पे बेल्ट अलाउड नहीं है, बॉक्स में उतारना पड़ता।
यहाँ पे लिखा हुआ है कि ना बेल्ट पहन के भी अंदर जाना वर्जित है, तो आप अंदर नहीं जा सकते।
आ जाओ भाई निकल।
अगर आपने ना बेल्ट लगाया हुआ है तो वो भी आपको बाहर की तरफ ही उतार के यहाँ पे हैंगर बना हुआ है वहाँ पे आपको रखना होगा।
हाँ होना चलो,
कितनी भी भीड़ हो आपको अपने बेल्ट और चमड़े की चीज़ मतलब कुछ भी अंदर की तरफ नहीं ले जा पाओगे आप, तो इस वजह से यहाँ पे उतार के जाना होता है।
चिंटू के बेल्ट नहीं है। ओ ओए हुणो कोने चच्चू, लो चाचू अटी।
अब हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं वो नेपाली बाबा की समाधि स्थल बना हुआ है यहाँ पे, तो आप सभी लोग भी darshan कर लीजिए। वैसे यहाँ पे मंदिरों में है ना ये अलाउ नहीं होता है कैमरा, पर यहाँ पे ये बच्चे ने आ, मेरी जो गुड़िया है उसने ये शूट कर लिया था, तो ये मेरे पास क्लिप बन गई थी। बाकी है ना यहाँ पे मैंने आने के बाद मैंने खुद ने भी यहाँ पे ये बंद कर दिया था, ये रिकॉर्डिंग्स मैंने की भी नहीं थी, वो सारी मेरी है ना गुड़िया ने की थी। तो इस तरीके से ये थोड़ी बहुत जो क्लिप्स बनी थी वो मैं ना ऐड करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। बाकी यहाँ पे जो जितना ये माहौल था, यहाँ पे जितना शांत माहौल था, वो इस तरीके से यहाँ पे ना कैमरा लेके घूमना वो मेरे को इतना ज़्यादा वो ना लगा भी नहीं अच्छा कि ना लेके घूमूँ करूँ। फिर यहाँ से यहाँ पर अच्छे से darshan किए हम सब लोगों ने। और यहाँ पे एक है ना नेपाली बाबा के नीचे की तरफ एक गुफा के अंदर भी है ना समा गुफा बनी हुई है, वहाँ पे भी धुनी चलती है, तो वहाँ पे हम लोग यहाँ पे गए थे। सब मंदिरों में darshan करने के बाद हम लोग है ना थोड़ी देर आराम से बैठ के यहाँ पे अगर आप खाना खाने चाहते हैं या चाय वगैरह पीना चाहते हैं तो आपकी वहाँ पे आपको सब मिल जाता है। मतलब जो पंडित और रहते हैं वो ना ऐसे मतलब थके हुए आ, आते हैं तो उनकी सेवा में मतलब वो लगे रहते हैं, किसी को भी ऐसे दुख तकलीफ़ नहीं देने दे देखने देते। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे थोड़ी देर आराम से बैठ के और darshan वगैरह करके फिर हम लोग घर पे गए। तब तक थोड़ी रात भी हो गई थी, तो आगे आपको नाइट व्यू भी देखने को मिल जाएगा। कहना मतलब सूर्यास्त के टाइम पे ये मंदिर कैसा लगता है ये देखिए, और इस तरीके से जाने के बाद पूरा सिटी किस तरीके से लगती है।
सो।
हुकुम आप भी कभी jodhpur आए तो प्लीज़ ज़रूर यहाँ पे इस जगह पे पधारें और यहाँ पे देख के जाएँ। यहाँ पे इतना सुकून और आनंद मिलता है कि हम बता नहीं सकते। Thank you so much. माँ गणेशा।